So hello everyone and welcome back to the channel. दोस्तों आज की इस video में मैं आपको HTML के बारे में संपूर्ण ज्ञान देने वाला हूं कि HTML Kya hota hai और htmltag क्या होता है, HTML Element क्या होता है और हम लोगों का सिंटैक्स क्या होता है HTML का लिखने का, और जब आप वेबसाइट क्रिएट करते हैं तो हम लोग किस तरीके से HTML का वहाँ पे यूज़ करते हैं। तो इन सब चीज़ के बारे में दोस्तों यहाँ पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। और इससे पहले दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको PHP के बारे में बताया था कि PHP क्या होता है और हम लोग PHP को सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज क्यों कहते हैं। तो इन सब के बारे में यहाँ पे मैंने पिछली video में बताया था, तो अगर आपने वो video नहीं देखी तो यहाँ पे मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप जाकर के देख सकते हैं। तो आज की इस video में मैं आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ HTML के बारे में। तो दोस्तों चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले हम लोग HTML समझते हैं कि HTML का मतलब क्या होता है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है HTML का मतलब होता है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, ठीक है। तो ये दोस्तों यहाँ पे दो चीज से मिलके बना है, हाइपर टेक्स्ट और मार्कअप लैंग्वेज, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे ये जो आप विकिपीडिया की वेबसाइट देख रहे हैं, तो दोस्तों यहाँ पे ये जो कंटेंट लिखा हुआ देख रहे हैं ये कंप्लीट HTML से बनाया गया है। और दोस्तों यहाँ पे ये जो कलर वगैरह आपको ब्लू कलर का टेक्स्ट दिख रहा है, ये दोस्तों यहाँ पे थोड़ा बहुत स्टाइलिंग भी की गई है। तो जैसे कि दोस्तों यहाँ पे मैं आपको चलता हूँ और वेबसाइट पे दिखाता हूँ कि किस तरीके से यहाँ पे इन्होंने HTML के थ्रू ये वेबसाइट को डिजाइन किया है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं फेसबुक के यहाँ पे वेबसाइट पे आ चुका हूँ, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे जो आप देख रहे हैं Facebook, Facebook helps you connect and share with the people in your life, ठीक है। और ये सारी चीज़ें यहाँ पे जो आप देख रहे हैं, ये जो बटन देख रहे हैं लॉगिन का, क्रिएट न्यू अकाउंट, ये जो लिखा गया है टेक्स्ट, ये दोस्तों यहाँ पे HTML की मदद से लिखा गया है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे मैं आपको राइट क्लिक करता हूँ और व्यू पेज सोर्स पे चलते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो HTML के यहाँ पे टैग लिखा हुआ है, ठीक है, ये HTML का टैग है। तो यहाँ पे दोस्तों इसका मतलब ये है कि यहाँ पे HTML का यूज़ किया गया है जिससे यहाँ पे ये वेबसाइट क्रिएट की गई है, ठीक है। और यहाँ पे जो ग्रीन कलर ब्लू कलर आप देख रहे हैं, ये थोड़ा सा यहाँ पे स्टाइलिंग की गई है जिसे हम लोग CSS कहते हैं, कैस्केडिंग स्टाइल शीट, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे अगर हम लोग विकिपीडिया की पेज की बात करते हैं तो यहाँ पे ये आप देख सकते हैं ये जो जितना भी टेक्स्ट लिखा गया है दोस्तों ये सब HTML की हेल्प से ही लिखा गया है। अब यहाँ पे दोस्तों चलते हैं और व्यू पेज सोर्स पे क्लिक करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कि ये भी जो है विकिपीडिया का जो पेज है वो HTML से लिखा गया है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो डॉक टाइप HTML है, ये देखिए HTML लिखा गया है, ठीक है। और ये हेड टैग है और फिर हमारा बॉडी टैग। तो दोस्तों यहाँ पे आप हेड टैग देख सकते हैं। तो दोस्तों हेड टैग के अंदर हम लोग टाइटल वगैरह लिखते हैं और जो कंटेंट हमें शो करवाना है वेब पेज में वो हम लोग बॉडी के अंदर लिखते हैं। तो इन सब चीज़ के बारे में दोस्तों यहाँ पे आगे बात करेंगे। तो अभी के लिए दोस्तों आप यहाँ पे इतना जानिए कि जैसे कि कोई भी वेबसाइट होती है तो उसमें HTML के थ्रू हम लोग यहाँ पे टेक्स्ट वगैरह डॉक्यूमेंट ऐड कर सकते हैं, ठीक है।
तो दोस्तों यहाँ पे जो है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, ये दो वर्ड से मिलके बना है, हाइपर टेक्स्ट और मार्कअप लैंग्वेज। तो यहाँ पे सबसे पहले समझते हैं कि हाइपर टेक्स्ट का मतलब क्या होता है। तो दोस्तों यहाँ पे हाइपर टेक्स्ट का मतलब होता है hyper text is a text which contains links to other text, ठीक है। तो हाइपर टेक्स्ट एक तरीके का टेक्स्ट होता है जो कि दूसरे टेक्स्ट से लिंक होता है। अब इसका मतलब क्या होता है, चलिए वो मैं आपको समझा देता हूँ प्रैक्टिकल, ठीक है। अब यहाँ पे सबसे पहले आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे मैंने एक नॉर्मल सा HTML यहाँ पे मैंने टेक्स्ट लिखा हुआ है, hello first page click here, ठीक है। तो यहाँ पे जो क्लिक here है ये टेक्स्ट है और जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ दोस्तों यहाँ पे ये मैं सेकंड पेज पे आ जाता हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पे। अब फिर से जैसे मैं यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मैं फर्स्ट पेज पे आ जाता हूँ। तो हाइपर टेक्स्ट का मतलब ये होता है कि यहाँ पे दोस्तों ये जो क्लिक here है ये एक टेक्स्ट है और मैंने यहाँ पे लिंक यूज़ कर लिया है, लिंक टैग, और जिससे कि दोस्तों यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मैं दूसरे पेज पे चला जाता हूँ। तो इसका मतलब दोस्तों यहाँ पे ये हुआ कि जो हाइपर टेक्स्ट होता है is a text which contain links to other text, ठीक है। तो I hope आपको ये समझ आया होगा। अब यहाँ पे तो दोस्तों यहाँ पे जो है मार्कअप लैंग्वेज का मतलब क्या होता है, तो मार्कअप लैंग्वेज एक तरीके का कंप्यूटर लैंग्वेज होता है that uses tag to define element within a document. मतलब कि दोस्तों जब कभी भी आप वेबसाइट क्रिएट करते हैं तो उसके अंदर जो वेब पेज होता है उसके अंदर लिखने का कुछ तरीका होता है जिससे आप टेक्स्ट लिख सकते हैं वेब पेज में। जैसे कि मैंने अभी आपको विकीपीडिया पेज पे आपको दिखाया था कि यहाँ पे जो टेक्स्ट लिखा गया है यहाँ पे इसका कुछ सिंटेक्स होता है HTML का लिखने का। तो वहीं पे दोस्तों जब भी आप कभी भी लैंग्वेज वगैरह आप सीखते हैं, जैसे कि सी हो गया, जावा हो गया, तो उसका अपना एक सिंटेक्स होता है। तो वैसे ही मार्कअप लैंग्वेज जो होता है HTML का भी अपना एक सिंटेक्स होता है जिसमें आप जो है अपना कंटेंट वगैरह लिखते हैं, ठीक है। अब चलते हैं आगे दोस्तों। यहाँ पे दोस्तों लिखने का तरीका क्या होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि दोस्तों सबसे पहले डॉक टाइप HTML आप लिखते हैं, फिर HTML लिखते हैं, ठीक है। HTML यहाँ पे टैग लिखा, फिर हेड टैग है, फिर बॉडी है, फिर बॉडी टैग क्लोज है और यहाँ पे HTML क्लोज हुआ है। अब यहाँ पे दोस्तों होता क्या है, जैसे कि दोस्तों डॉक टाइप HTML, अब यहाँ पे मैं आगे आपको बताऊंगा, अभी आप सिर्फ सिंटेक्स देख लीजिए कि यहाँ पे किस तरीके से हम लोग लिखते हैं, ठीक है। सबसे पहले डॉक टाइप HTML, फिर HTML, फिर हेड टैग हो गया, फिर बॉडी टैग हो गया, फिर HTML tag यहाँ पे मैंने क्लोज कर दिया। अब जो भी कंटेंट आप लिखेंगे वो बॉडी टैग के अंदर आप लिखेंगे और हेड टैग के अंदर हम लोग टाइटल वगैरह ऐड करते हैं। तो ये मैं आपको आगे बताऊंगा, ठीक है। अब चलते हैं आगे। अब थोड़ा सा दोस्तों यहाँ पे जो है हम लोग जान लेते हैं कि हिस्ट्री ऑफ HTML के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे जो टिम बर्नर्स ली थे, इन्होंने world wide, world wide web को यहाँ पे डिस्कवर किया था और 1991 में दोस्तों यहाँ पे टिम बर्नर्स ली ने HTML को भी डिस्कवर किया था। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे वर्जन आना स्टार्ट हुए, जैसे कि 1993 में HTML 1.0 आया, फिर 1999 में HTML 4.01 वर्जन आया, फिर 2014 में तो दोस्तों यहाँ पे HTML 5 वर्जन आया, जो कि और भी HTML 5 के वर्जन्स आ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अभी जो हम लोग लेटेस्ट वर्जन यूज़ कर रहे हैं वो HTML 5 यूज़ करेंगे। और यहाँ पे मैं अभी आपको सिंटेक्स लिख के भी बताऊंगा कि किस तरीके से दोस्तों यहाँ पे हम लोग HTML का सिंटेक्स लिखा जाता है, तो वो चीज़ मैं आपको बता दूंगा। अब यहाँ पे थोड़ा सा दोस्तों हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज के बारे में जान लेते हैं कि क्या होता है। जैसे कि दोस्तों HTML is a platform independent, तो दोस्तों यहाँ पे आप किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम में आप इसे चला सकते हैं। और HTML is a case insensitive, तो दोस्तों यहाँ पे केस इनसेंसिटिव का मतलब यह है कि आप लोअर केस या फिर अपर केस में आप किसी में भी लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। No need of any programming background, इसका मतलब ये है कि जैसे कि दोस्तों जब कभी भी आप कोई भी लैंग्वेज सीखते हैं तो इससे पहले बोला जाता है कि आपको सी प्रोग्रामिंग आनी चाहिए, लेकिन दोस्तों यहाँ पे जब आप HTML सीख रहे हैं तो आप यहाँ पे आपको कोई भी प्रोग्रामिंग नॉलेज की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, आप इसे आसानी से सीख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो है अगर आपको कंप्लीट video चाहिए HTML पे कि किस तरीके से HTML को जो है सीखना चाहिए, तो उस पर भी मैं वीडियो बना दूंगा। तो HTML files has an extension dot HTML। तो दोस्तों यहाँ पे जब कभी भी आप HTML file को सेव करते हैं तो वहाँ पे आप डॉट HTML से सेव करते हैं। तो और HTML uses markup tags to define a web page, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग Tags होते हैं जिससे हम लोग वेब पेज को डिफाइन करते हैं, जहाँ पे हम लोग Tags लिखते हैं और जैसे पी टैग हो गया, बी आर टैग हो गया, ठीक है, जब लाइन को ब्रेक करना हो तो बी आर टैग यूज़ करते हैं। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। तो I hope आपको इनके कैरेक्टरिस्टिक समझ में आ गए होंगे। अब हम लोग आगे चलते हैं। तो अब दोस्तों हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज में यहाँ पे ये तीन चीज़ आपको जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, HTML tag, HTML element और HTML attributes। तो HTML tag क्या होता है? Are the starting and ending part of an HTML element. They begin with यहाँ पे this symbol and end with this symbol, ठीक है। यहाँ पे ये स्टार्टिंग सिंबल है और यहाँ पे ये एंडिंग सिंबल है। अब जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आप पी टैग देख रहे हैं, ठीक है, अभी मैं इसको आपको एग्जांपल यहाँ पे कोड करके भी आपको दिखाऊंगा, ठीक है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आप पी टैग देख रहे हैं, ये हमारा होता है ओपनिंग टैग, ठीक है, और ये हमारा होता है क्लोजिंग टैग। तो दोस्तों यहाँ पे आप जो पी टैग देख रहे हैं ये हमारा टैग है, ठीक है, ये ओपनिंग टैग है और ये क्लोजिंग टैग है। तो दोस्तों यहाँ पे ओपनिंग टैग और क्लोजिंग टैग आपको लिखना ज़रूरी है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि जैसे HTML tag यहाँ पे ओपन था तो आपको क्लोज करना भी ज़रूरी है, वैसे ही आपको यहाँ पे जो भी टैग आप लिखेंगे अगर आपने ओपनिंग ब्रैकेट लगाया है तो उसका क्लोजिंग भी आपको लगाना पड़ेगा, क्लोजिंग टैग। लेकिन दोस्तों यहाँ पे कुछ ऐसे टैग होते हैं जिनका यहाँ पे क्लोजिंग टैग नहीं होता, जैसे IMG हो गया, ठीक है, जब आप इमेज यहाँ पे मतलब इंक्लूड करते हैं अपने वेब पेज में, और इनपुट देते हैं तो यहाँ पे आपको क्लोजिंग टैग की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो I hope आपको HTML tag के बारे में पता चल गया होगा कि क्या होता है। ये हमारा जो ओपनिंग टैग है ये हमारा क्लोजिंग टैग है, ठीक है। और यहाँ पे ये स्टार्टिंग सिंबल से स्टार्ट होता है और यहाँ पे ये क्लोजिंग सिंबल है, ठीक है। तो और दोस्तों यहाँ पे HTML element क्या होता है, अब ये चीज़ समझ लेते हैं। Element enclose the content in between the tag. अब दोस्तों ये जो टैग है, इन टैग के बीच में जो है जो हेलो वर्ल्ड लिखा है ये हमारा दोस्तों यहाँ पे कंटेंट होता है, यही जो है वेब पेज में जा करके शो किया जाता है। तो अभी मैं इसके भी बारे में अभी आपको प्रैक्टिकल भी दिखाऊंगा कि किस तरीके से हेलो वर्ल्ड जो है हमारे वेब ब्राउज़र पर जा करके प्रिंट होता है, तो ये चीज़ मैं आपको बताऊँगा। अब दोस्तों यहाँ पे HTML attribute क्या होता है, जैसे कि दोस्तों आपने यहाँ पे पी टैग देख लिया और ये जो है क्लोजिंग टैग देख लिया, ये हमारा HTML tag होता है और ये जो हेलो वर्ल्ड लिखा है ये दोस्तों यहाँ पे HTML element हो गया। अब एट्रीब्यूट क्या होता है दोस्तों, जैसे कि मैंने स्टाइल में जो है कलर ब्लू कर दिया। अभी मैंने आपको दोस्तों यहाँ पे विकीपीडिया पे दिखाया था, फिर से चलते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे जो आप कलर ब्लू देख रहे हैं, ठीक है, मेन पेज ये जो आप देख रहे हैं ये ब्लू कलर का है। इसका मतलब ये है दोस्तों इसके ऊपर कुछ एट्रीब्यूट अप्लाई किया गया है। एट्रीब्यूट जो है आप अपने हिसाब से दे सकते हैं, आप जो भी कलर देना चाहें वो कलर दे सकते हैं। मैं अभी आपको इसे दिखाऊंगा कि आप कोई भी कलर दे सकते हैं। तो वही चीज़ यहाँ पे दोस्तों कह रहे हैं कि HTML attribute के अंदर जैसे कि हेलो वर्ल्ड है वो ब्लू कलर में हो जाए, तो यहाँ पे ये जो कलर होगा वो ब्लू हो जाएगा। अब जैसे स्टाइल जो है दोस्तों ये हमारा एट्रीब्यूट है और एट्रीब्यूट की जो वैल्यू है, ये जो एट्रीब्यूट की वैल्यू होगी कलर ब्लू, ठीक है। तो I hope आपको यहाँ पे HTML tag, HTML element और HTML attribute समझ में आया होगा। अब दोस्तों यहाँ पे जो है आपने जब कभी भी आप वेब पेज बनाते हैं तो यहाँ पे आपको तीन चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, HTML, CSS और जावास्क्रिप्ट की। तो दोस्तों HTML आपका क्या करता है, स्ट्रक्चर डिज़ाइन करता है, ठीक है, स्ट्रक्चर डिज़ाइन करता है। और यहाँ पे जो CSS होता है वो यहाँ पे डिज़ाइनिंग के लिए यूज़ किया जाता है। अब जैसे कि दोस्तों यहाँ पे चलते हैं, आप ये देखिए दोस्तों यहाँ पे जो लॉगिन पेज है, ठीक है, यहाँ पे जो फेसबुक का पेज है, यहाँ पे आप लॉगिन देख रहे हैं, ये ब्लू कलर का है, ये ग्रीन कलर का है बैकग्राउंड। तो ये किस तरीके से हुआ, यहाँ पे दोस्तों कैस्केडिंग स्टाइल शीट मतलब CSS का यूज़ किया गया है। और जावास्क्रिप्ट का मतलब ये होता है जब आप उसमें फंक्शनैलिटी ऐड कर देते हैं तो वहाँ पे वो जावास्क्रिप्ट ऐड हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे इन तीनों जो है HTML, CSS और जावास्क्रिप्ट का यूज़ करके आप वेब पेज को डिज़ाइन कर सकते हैं बहुत ही सिंपल तरीके। तो दोस्तों यहाँ पे जो है मैं अपना Visual Studio Code ओपन करता हूँ और आपको यहाँ पे मैं कोड रन करके दिखाता हूँ कि किस तरीके से हम लोग सिंटैक्स को लिखते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे मेरा Visual Studio Code ओपन हो गया है। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आपका डाउनलोड नहीं है Visual Studio Code तो सबसे पहले आपको डाउनलोड करना है और यहाँ पे मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप जा करके वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। अब सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे हम लोग करते क्या हैं, यहाँ पे इंडेक्स यहाँ पे लिखते हैं two dot H T M L, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने index two dot H T M L नाम से एक फाइल बना दी।
अब दोस्तों यहाँ पे जो है कोड किस तरीके से लिखा जाता है सिंटेक्स HTML का, वो मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे जो है आपको लिखना पड़ता है डॉक टाइप, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने डॉक टाइप लिख दिया। डॉक टाइप लिखने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको HTML लिखना पड़ता है। अब इसका क्या मतलब होता है दोस्तों डॉक टाइप HTML का, इसका मतलब ये होता है कि दोस्तों यहाँ पे जो डॉक टाइप ये बताता है कि यहाँ पे HTML का यूज़ किया जा रहा है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे आगे चलते हैं और यहाँ पे हम लोग HTML लिखते हैं, ठीक है। अब जैसे कि दोस्तों यहाँ पे मैंने, आप यहाँ पे केस इनसेंसिटिव है तो दोस्तों यहाँ पे आप चाहे कैपिटल लेटर या फिर स्मॉल लेटर में लिख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं स्मॉल लेटर में लिख लेता हूँ, ठीक है। अब जैसे कि दोस्तों यहाँ पे HTML मैंने लिख दिया तो इसका दोस्तों यहाँ पे क्लोजिंग टैग भी आपको लिखना ज़रूरी है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने क्लोजिंग टैग भी लिख दिया। अब इसके अंदर दोस्तों यहाँ पे आप जो कोड करेंगे वो यहाँ पे आपको वेब ब्राउज़र पे शो होगा, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों क्या करते हैं, यहाँ पे लिखते हैं हेड टैग, ठीक है। जैसे ही मैंने यहाँ पे हेड टैग लिखा, अब दोस्तों यहाँ पे इसका जो है आपको क्लोजिंग टैग भी देना होगा, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जो HTML tag होता है उसका ओपनिंग और क्लोजिंग टैग होता है। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम लोग लिखते हैं बॉडी टैग, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने बॉडी टैग लिख दिया और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम लोग लिखते हैं इसका क्लोजिंग टैग, ठीक है। तो आपने देखा होगा दोस्तों यहाँ पे मैंने डॉक टाइप HTML लिखा, जिसका मतलब ये होता है कि यहाँ पे मैं HTML का यूज़ करने वाला हूँ। और यहाँ पे जो है HTML मैंने टैग लिखा, इसका क्लोजिंग टैग ये आप देख रहे हैं ये है। और वैसे ही मैंने यहाँ पे बॉडी टैग लिखा, इसका आप क्लोजिंग टैग भी यहाँ पे देख सकते हैं और ये हमारा हेड टैग है। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए, जैसे कि दोस्तों यहाँ पे मुझे टाइटल ऐड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने टाइटल लिखा, अब आपको यहाँ पे क्लोजिंग टैग लिखना है, तो यहाँ पे मैंने टाइटल क्लोजिंग टैग लिख दिया। अब यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे कि मैंने अपना चैनल का नाम लिख दिया, ठीक है, टेक कोड। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे इसको रन करने का तरीका क्या होता है, मैंने राइट क्लिक किया, ओपन विद लाइव सर्वर पे क्लिक कर दूंगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको करने का तरीका क्या होता है, यहाँ पे मैं राइट क्लिक किया और ओपन विद लाइव सर्वर पे क्लिक कर दूंगा, ठीक है। अब देखिए जैसे ही मैंने लाइव सर्वर पे क्लिक किया तो दोस्तों यहाँ पे जो टाइटल है वो टेक कोड नाम से आ गया है, ठीक है, आप देख सकते हैं। तो ये यहाँ पे हम लोग टाइटल दे सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे चलते हैं आगे और समझते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे जो कंटेंट होता है वो हम लोग बॉडी टैग के अंदर लिखते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे बॉडी टैग के अंदर हमारे पास बहुत सारे जो है टैग होते हैं, जैसे कि दोस्तों यहाँ पे मैं पी टैग का यूज़ कर रहा हूँ। अब यहाँ पे पी टैग का जो मैंने यूज़ किया है, जैसे कि मैं यहाँ पे लिखता हूँ लॉरेम टेन, ठीक है। तो यहाँ पे ये देखिए टेक्स्ट आ गया है। अब फिर से दोस्तों यहाँ पे हम लोग चलेंगे और यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे ओपन विद लाइव सर्वर से। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये लॉरेम एप्सम डॉलर जो भी है ये डमी पैराग्राफ है, तो ये आ चुका है, ठीक है। अब उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम लोग करेंगे क्या, टेक्स्ट मैंने ऐड कर दिया। अब यहाँ पे अगर आपको लिंक लगाना है, जैसे कि दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको विकीपीडिया पेज पे आपको दिखाया था कि ये जो मेन पेज आप देख रहे हैं ये जो ब्लू कलर का हो गया है, ठीक है। अब जैसे मेन पेज पे मैं क्लिक करूंगा तो दोस्तों यहाँ पे ये दूसरा पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब ये कैसे हो रहा है उसको तो यहाँ पे मैं वो चीज़ बताता हूँ आपको, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है आपको एंकर टैग का यूज़ करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं एंकर टैग यहाँ पे लिखता हूँ, ठीक है। यहाँ पे ये ए मैंने लिख दिया। तो दोस्तों यहाँ पे आपको इसका क्लोजिंग टैग भी लगाना पड़ेगा, तो ये क्लोजिंग टैग हो गया। अब दोस्तों यहाँ पे जो है, जो मैं दूसरे पेज में यहाँ पे चला जाता हूँ, उसका रीज़न ये है, यहाँ आपको एच रेफ लिखना पड़ता है और यहाँ पे लिंक देना पड़ता है। जैसे लिंक यहाँ पे मैं क्या दे सकता हूँ, मैं चाहता हूँ दोस्तों यहाँ पे index one dot H T M L में मैं आ जाऊँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा index one dot H T M L, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख दिया। और यहाँ पे जैसे कि आपने वहाँ पे देखा था विकीपीडिया पेज पे, तो यहाँ पे मैं मेन पेज पे क्लिक कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने मेन, तो दोस्तों यहाँ, तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको जो है दिखाता हूँ। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आपको राइट क्लिक करना है और ओपन विद लाइव सर्वर पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं लॉरेन इप्सम आ गया, ठीक है। और यहाँ पे मेन पेज आ गया है टेक्स्ट, जो कि यहाँ पे ब्लू कलर का आपको दिख रहा होगा। जैसे ही मैं क्लिक करूँगा तो दोस्तों यहाँ पे मैं दूसरे टेक्स्ट पे आ चुका हूँ, जो कि मैंने यहाँ पे ऐड किया था index one dot H T M L, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको मैं जो है कुछ टैग दिखा रहा हूँ, ठीक है, कि किस तरीके से लिखते हैं। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे जो है चलते हैं आगे और यहाँ पे हम लोग पैराग्राफ जैसे कि ऐड किया है और थोड़ा सा ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग पी टैग लिख दिया और यहाँ पे लॉरेम 50 लिख देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो है इसको क्लिक करते हैं और फॉर्मेट कर देते हैं डॉक्यूमेंट। अब दोस्तों यहाँ पे कैसे दिख रहा है, सबसे पहले मैं आपको लाइव सर्वर पे दिखा देता हूँ, ठीक है। तो ऐसा कुछ आपको दिख रहा होगा। अब दोस्तों यहाँ पे मैं चाहता हूँ यहाँ पे जो है एक ये जो है नई लाइन से शुरुआत हो जाए यहाँ से, ठीक है। तो इसके लिए मैं चाहूँगा यहाँ पे बी आर टैग का यूज़ करते हैं। अब बी आर तो एक काम करते हैं, यहाँ पे इसको हटाते हैं और यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग चलते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं राइट क्लिक करता हूँ, ओपन विद लाइव सर्वर पे क्लिक कर देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे इलाइट के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे ये नई लाइन से शुरुआत हो गई है। तो दोस्तों इस तरीके से जो है आप यहाँ पे HTML का यूज़ कर सकते हैं। और मैंने आपको यहाँ पे HTML के बारे में बताया और यहाँ पे थोड़ा हिस्ट्री भी बताया क्या होता है और HTML tag element इन सब के बारे में मैंने आपको जानकारी दी। और यहाँ पे किस तरीके से दोस्तों यहाँ पे लिंक कर सकते हैं दूसरे टेक्स्ट से, वो चीज़ मैंने आपको बताया। तो I hope दोस्तों इतनी चीज़ें आपको पता चली होगी। और आप तो दोस्तों यहाँ पे अगर आपको और जानकारी चाहिए HTML के बारे में तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और video कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर video अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और अगर आप चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।